गुड मर्निंग बच्चों, आज हम पड़ेंगे मनोविज्यान के क्षेत्र विकासिल, क्षेत्र विक्सित, इससे आगे यहनी की अध्यान क्षेत्र, अध्यान क्षेत्र मींस की मनोविज्यान कौनसे क्षेत्र में वो कारिया करता है, आधुनिक युग में मनोविज्यान अत व्यापक प्रमाण में किया जा रहा है मनोविज्ञान के प्रारम से कुछ प्रत्लिक शेत्र में उसका उप्योग होने से आज ये विक्सिक शेत्र है जबकि कुल क्षेत्रों में उसके घ्नान के उप्योग का प्रारम बाद में होने से वह विका सिल्क शेत्र है उसके उपरां अन्यक्षेत्रों में बी मनो विज्ञान का उप्योग करना प्रारम हुआ तो यहाँ आपने देखेंगे कि उसके कॉण से कॉन से और तो सबसे पहलं हें प्रायोगिक और मनोमापन लखलि महть विज्ञान आन ना का माना जा सकता है क्योंकि मनोविज्ञान विज्ञान के रूप में प्रस्थापित हुआ उसके प्रायोगिक स्वरुप का महत्वपुन योगदान है तो इस क्रित्र की में कार्य करने वाले एफ प्राणियों पर प्रयोग आद्राइन करें किये और फिर बाह। से निश्कर्स करते हैं तो जो मनोवग्यानिक है डूटहर मनोवःप्य। आद मनुशार्अंग्यों पर अद्यान किये और फिर बाद में निश्कर्ष निकाला जैसे कि आप लोगोंने दस्वी में प्रयोग बिज्ञान में प्रयोग पड़े होंगे और रे श में नीचे अपको आप लिखते होंगे तो उसी तरह से कभी कभी क्या होता है कि मनुष्य हप पर हर प्रयोक संभव होता नहीं है पर जहां तक वो संभव है वहां तक मनुष्य पर और बाकी प्रयोक प्राणियों पर यद्ध्यन किये जाते हैं मनुष्य के व्यवार के साथ जुड़े हुई सरल और जटिल मुद्धों की जानकारी, सिद्धा, नियमों की जाच के लिए और नए सत्यों को उजागर करने के लिए ये महत्वपुंख शेत्र है विकास अत्यन बड़े प्रमाण में हो रहा है इस क्षेत्र का इसमें काम करने वाले विशेशग्या मनुष्य प्राणियों पर अध्याण करके नए तत्यों जागर कर रहे हैं यानि कि आपको बार्वी में पढ़ने हमें आएगा कि अलग-अलग प्राणियों पर अध्यान करके सिख्षा की रित्या में मनुष्य कैसे सिखता है व्यभार कैसे करता है तो चोटे बालक होते हैं तो कोई दो वस्तू का बेद उसको समझाना होता है तो अपने उसको का प्रबलन देते हैं वह व्यभार सिखता है तो उस पर अपने प्रयोग कर सकते हैं उस तरीके से बड़े को गलती को गलती में से सुधारना है उसको सिखाना है कि यह नहीं करना है तो उसके लिए उसको सिख्षा दी जाती है तो यह सब उस तरीके से प्रयोग ही एक प्रक प्रारम बीने और साइमन ने किया इस खेत्र में मनुष्य के व्यवार्थ में अलग-अलग पहलु अजयते कि अभियोग्यता अभिरूची व्यक्तित्व सिद्धी पूर्वग्रव मनोवृत्ति आधि का मापन किया जाता है बुद्धी किसकी प्राणयोगी ना मनुष्य की बुद्धी आप लोगों को ऐसा लगता है कि मापन बुद्धी का मापन कैसे हो सकता है पर हां हो सकता है मनोवेज्यानिक करते है साइकोलोजिस्ट करते है कि बुद्धी उन्होंने साइकोलोजिस्टोंने बुद्धी का सोटि यह अभी उगदेता कसोटि अभी अधियुगेटा मींस की वेक्ति में कौन से शेत्र की युग्यदा उसके लायक है वो अभीरुशी मेंस की इंट्रेस की वेक्ति को कि सीज में वह व्यक्तिव कसोटी भी आती आदिका मापन की आजा सकता है। एक्षेत्र के मापन के लिए लक्षनों की रचना प्रामानी करण, खुनांकर और अर्थ बोधन का कारिया करता है। आपन आवशक मैसूस होने लगा है। सभ इक्षेत्रों में खुब विख्षित हो गया है। मनोविज्यान जैसे कि मानो की अद्योग इक्षेत्र में सेक्षन इक्षेत्रों में। जैसे कि इंडुश्री तो व्यक्ति को इंडुश्री में व्यक्ति को नए परिक्षणों की रचना का उप्योग करके कोंप्यूटर इंटरनेट के परिणाम सारूपत्यन सरण हो गया है लोगों में भी जागरूती आये उसके लिए लोगों में जागरूती आये उसके कारण इस क्षेत्र में कारिय करने वाले विशेशग्यों की आवश्यक्ता मैसूस हो रही है